हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, बहुत दिनों से जिसका आपको इंतज़ार था और वो CURRENT AFFAIRS का पूरा कंपाइलेशन 16 से 31 जनवरी का आ चुका है। दोस्तों, अगर आपने 1 से 15 जनवरी के कंपाइलेशन नहीं देखे हैं तो उसे प्लीज़ जाकर देखिए, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। दोस्तों, इस CURRENT AFFAIRS कंपाइलेशन का क्या मतलब है, क्या इसकी उपयोगिता है, आप सब जानते ही होंगे। 10 से 15 सवाल पूछे जाने लगे हैं अब हर एग्जाम में, या फिर आप कोई जनरल कंपटीशन भी दे रहे हो उसमें भी काम आएगा, या फिर आप ENTRANCE दे रहे हो BHU का उसमें भी काम आएगा, कोई और भी यूनिवर्सिटी ENTRANCE आप दे रहे हो उसमें भी ये काम आने वाला है। तो सबसे पहले इसकी इंपॉर्टेंस समझिए। अगर आपसे 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें से 10 क्वेश्चन इधर से आएंगे, और ये डेली रिवीजन का चीज़ है। अगर आप मेरे डेली CURRENT AFFAIRS फॉलो करते होंगे तो आपके लिए ये रिवीजन हो जाएगा, और आप भरोसा करिए इतना बेस्ट रिवीजन मैं कराऊंगा कि लगभग 100 से 200-300 फैक्ट्स आराम से CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड फैक्ट्स मैं बताऊंगा। मैं इसमें जीएस के फैक्ट्स नहीं बताऊंगा क्योंकि जीएस के फैक्ट्स मैं डेली अपने CURRENT AFFAIRS में बताता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, 29वां सरस्वती सम्मान किसे दिया गया? तो 29वां सरस्वती सम्मान 2019 के लिए दिया गया है, और ये दिया गया है वासुदेव मोही। वासुदेव मोही को दिया गया, ये संथाली भाषा के लेखक हैं। ठीक है, अब सरस्वती सम्मान 2018 किसको दिया गया है ये भी देख लीजिए। तो ये दिया गया था सीतांशु यशचंद्र को। आपको दोस्तों कन्फ्यूजन नहीं रखनी है क्योंकि ये जो है एक साल पीछे दिया जाता है, तो 2019 यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगला जो है वो क्वेश्चन है अ विनिंग सिक्सर के लेखक। दूसरा क्वेश्चन है अ विनिंग सिक्सर, ये जो है इसके लेखक हैं V V Raman, W V Raman. W V Raman कौन है? तो ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कोच हैं। और भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के कोच कौन है? तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। भारतीय पुरुष टीम के, ये सबको पता भी होगा तो आप आराम से कमेंट कर सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं, रोजगार संगी ऐप, ये जो है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है रोजगार संगी ऐप। और रोजगार संगी ऐप की खासियत क्या है? जो लोग भी रोजगार ढूंढने में सक्षम नहीं होते हैं उनके लिए एक प्लेटफॉर्म पर तैयार करना और उसके थ्रू उनको रोजगार देना। और अब छत्तीसगढ़ से रिलेटेड जो CURRENT AFFAIRS है वो क्या है? छत्तीसगढ़ में 28वां नया जिला बना है, उसका नाम क्या है? गोरेला पेंड्रा मरवाही। ये 28वां जिला है, अब 28 जिले छत्तीसगढ़ में हो गए हैं, तो उसका नाम क्या है? गोरेला पेंड्रा मरवाही। बहुत तरीके से सवाल इससे पूछे जा सकते हैं आपसे। सबसे पहले तो पूछा जाएगा रोजगार संगी ऐप किसने लॉन्च किया, हाल ही में किस राज्य में नया जिला बनाया गया है, तो आपको याद होना चाहिए छत्तीसगढ़, उसका नाम भी पूछा जा सकता है, और अब उसमें कितने ज़िले हैं। तो हर तरीके से आप तैयारी करिए, अपनी हर फैक्ट को ध्यान से दीजिए। और एक छत्तीसगढ़ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछे जाने की संभावना है, कई एग्जाम में पूछ दिए गए हैं। छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में देश का पहला कचरा कैफे खोला गया है, तो ये आपको याद रहना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है, सीआरपीएफ के नए डायरेक्टर जनरल, तो सीआरपीएफ क्या, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनचालीस में। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? आनंद प्रकाश माहेश्वरी। तो ये नए डायरेक्टर जनरल बने, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है अपॉइंटमेंट के ये सवाल। अब जो है विश्व आर्थिक मंच की हम बात करेंगे। विश्व आर्थिक मंच में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो ये जो थे इसका प्रतिनिधित्व पीयूष गोयल ने किया था। और आपको अगर आप मेरे डेली CURRENT AFFAIRS फॉलो करते होंगे तो आपको पता होगा कि विश्व आर्थिक मंच की बैठक जो है इस बार हुई थी दावोस स्विट्जरलैंड में, और यही इसका हेडक्वार्टर भी है स्विट्जरलैंड में। साथ ही साथ इसकी स्थापना कब हुई थी? 1971 में। और ये वर्ल्ड के जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स होते हैं उन पर डिस्कस किया जाता है। इसी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के डिस्कशन में और मीटिंग में एक क्रिस्टल अवार्ड घोषित किया गया। क्रिस्टल अवार्ड वो किसे दिया गया है? इंडिया के एक लेडी को, उनका नाम है दीपिका पादुकोण। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप प्लीज़ नोट डाउन करते चलें। अगर आपने डेली CURRENT AFFAIRS देखे होंगे तो आपका तो रिवीजन हो ही रहा है, आपने नोट भी किए होंगे, और pdf तो मैं डेली देता ही हूँ अपने telegram group में, तो आप डिस्क्रिप्शन के टेलीग्राम से जाके डाउनलोड कर सकते हैं pdf. तो क्रिस्टल जो है अवार्ड दिया गया था दीपिका पादुकोण को। अब जो है ईंधन सर ईंधन संरक्षण के लिए अभियान, ये पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा ईंधन संरक्षण के लिए जो अभियान चलाया गया था उसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसका नाम याद रखिए, इसका नाम है सक्षम। चलिए अगला जो है, किस देश ने योग की शिक्षा को अनिवार्य कर दिया है? तो ये देश है हमारा पड़ोसी देश नेपाल। नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम क्या है? के पी शर्मा ओली, और विद्या देवी भंडारी वहाँ के जो है राष्ट्रपति हैं। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स याद रखना है आपको। विराटनगर इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट के बारे में मैंने CURRENT AFFAIRS में बताया था। ये जो है Biratnagar integrated check post Bharat और नेपाल के बीच में खोला गया। साथ ही साथ एक काला पानी जो उत्तराखंड का एक प्लेस है वो विवादित जगह किस देश के बीच में है? तो भारत और नेपाल के बीच में। तो आपको क्या याद रखना है? काला पानी, जो नेपाल इसे अपना क्षेत्र बनाता है और भारत अपना इसे मैप में दिखा दिया, इसकी वजह से नेपाल ने इसे आपत्ति जताई थी। तो ये तीन चार फैक्ट्स एक क्वेश्चन से मैं बता रहा हूँ जो आपके बहुत ही रिवीजन के लिए बहुत ज़्यादा उपयोग है। राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड 2018। देखिए दोस्तों, दो तरह के अवार्ड है लता मंगेशकर, इस कॉन्सेप्ट को समझिए। Lata Mangeshkar life time achievement award की अगर बात होगी तो ये महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है। और सिंपल राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड हो तो ये मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में कि राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड किस सरकार द्वारा दिया गया है, तो एमपी, और जो लाइफ टाइम अचीवमेंट वाला अवार्ड है वो कौन सी सरकार, तो ये महाराष्ट्र। तो ये एमपी गवर्नमेंट के सरकार की अवार्ड जो है 2018 ये दिया गया है कुलदीप सिंह को, तो Kuldeep Singh is most important. और सुमन कल्याणपुर 2017 के लिए दिए गए थे। ये दोनों इसलिए मैं लिखा हूँ क्योंकि दोनों एक ही बार अनाउंस किया गया था, क्योंकि 2016 के बाद अभी ही डायरेक्ट ये अवार्ड दिया गया है। तो आपको ये याद रहेगा 2018 कुलदीप सिंह मोस्टली याद रखिए, लेकिन 2017 वाले को भी याद रखिए क्योंकि एक ही साथ लॉन्च किया गया है।
विश्व का सबसे तेज बढ़ता हुआ शहर। दोस्तों इस क्वेश्चन को पहले समझिए, ये क्वेश्चन 100% इंपॉर्टेंट है और ये जरूर आएगा आपके एग्जाम में। इसको वीवीआई में नोट डाउन कीजिए। मैं जिस जिस क्वेश्चन को कह रहा हूँ, ये एक रिपोर्ट के अनुसार ये बात किया गया है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट जो है, जो डेमोक्रेसी इंडेक्स भी लॉन्च करती है, उस रिपोर्ट के हिसाब से ये सर्वे आया है। तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इस ये कंफ्यूजिंग होगा। सबसे बड़ी बात है कि ये कंफ्यूजिंग होगा, आप नई दिल्ली मुंबई में कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए आपको याद रखना है ये मलप्पुरम केरल का एक शहर है। ठीक है, सबसे तेज शहरी जनसंख्या के मामले में बढ़ता हुआ शहर कौन है? तो मलप्पुरम है। अब जो है अगला क्वेश्चन है दसवां नंबर, दुनिया का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप, तो ये चीन में है और इसकी जो है डायमीटर है लगभग 500 मीटर की इसकी लेंथ है। तो चीन ने तो इस, इस मतलब CURRENT AFFAIRS में चीन के बहुत सारे नाम आएंगे, इसने बहुत सारे रिकॉर्ड ऐसे बनाए हैं। तो सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप चीन का है, इसका नाम देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका नाम है एफ ए एस टी, मैंने यहाँ लिखा भी है। और ये चीन के किस प्रोविंस में बना है? तो ये गुंजियांग प्रोविंस में बना है। और आपको पता होगा चीन में कोरोना वायरस फैला हुआ है, जिसका नाम डब्ल्यू एच ओ ने क्या दिया है? तो डब्ल्यू एच ओ उसका नाम दिया है एन कोविड, कोविड नाइन्टीन, ठीक है। और इसका नाम कोविड नाइन्टीन ऑफिशियल है और इसका पहला जो नाम दिया गया था उसका नाम था नोवल कोरोना वायरस, ठीक है। और चाइना का हुबेई प्रोविंस ये सबसे ज़्यादा अफेक्टेड है, लगभग 40-45 लाख लोग इससे सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। और इसके रिस्पेक्ट में आपको क्या याद आता है? तो भारत का इकलौता स्टेट जहाँ पे तीन मामले पाए गए हैं कोरोना वायरस के, वो कौन-कौन से हैं? तो वो हैं केरल, और केरल राज्य ने इसको देखते हुए स्टेट इमरजेंसी घोषित कर दी है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट बहुत ही ज़्यादा आपके काम के होने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय सेना के उप प्रमुख ये कौन बने हैं? आपको पता होगा भारतीय सेना के नए प्रमुख जो हैं हमारे 28वें प्रमुख बने हैं एम एम मनोज मुकुंद नरवाणे। और इसी के साथ जो हमारे भूतपूर्व जो हमारे प्रमुख थे उनका नाम क्या था? जनरल बिपिन रावत, उन्हें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का पोस्ट दिया गया है। तो जो मनोज मुकुंद नरवाने थे वो पहले उप प्रमुख थे सेना के, अब उनके नाम पे जो है उनके जगह पे किसको बनाया गया है? तो एस के सैनी को बनाया गया है। तो आपको यही याद रखना है, उप प्रमुख हैं एस के सैनी, प्रमुख हैं एम एम नरवाने, और सी डी एस भारत के पहले बने हैं चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, उनका नाम है उनका नाम है क्या? जनरल बिपिन रावत। ये तीन फैक्ट जरूर याद रखिए। और 28वें नंबर के प्रमुख हमारे ये हैं। इंडियन आर्मी के सबसे बड़ा हवाई जहाज अभ्यास, नाम विंग्स रेडर, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इंडियन आर्मी ने सबसे बड़ा अपना हवाई अभ्यास किया आतंकवाद और बहुत सारे तमाम मुद्दों से लड़ने के लिए, तो इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट होता है विंग्स रेडर, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, दुनिया का सबसे तेज चालक रहित ट्रेन, ड्राइवरलेस ट्रेन है ये दोस्तों, और ये कौन है? तो ये चाइना ने बना लिया है। ड्राइवरलेस ट्रेन होगी और ये सबसे तेज भी सुपरफास्ट होगी। तो ये चीन ने बनाई, इसकी रफ्तार होगी साढ़े तीन सौ किलोमीटर पर आवर।
अगला जो हमारा क्वेश्चन है, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है जेड मोड़ सुरंग जम्मू कश्मीर में बना है, इसकी लंबाई क्या है। देखिए दोस्तों, मैंने ये ऑनलाइन are इसलिए सेट किए हैं क्योंकि मैंने डेली CURRENT AFFAIRS में आपको एमसीक्यू solve कराता हूँ। ये ऑनलाइन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी रहेगा, आपका कम टाइम में सबसे ज़्यादा रिवीजन होगा। तो जेड मोड़ सुरंग कहाँ होगा, तो ये जम्मू कश्मीर में होगा और इसकी लंबाई होगी चार छः दशमलव दो किलोमीटर। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आपसे क्वेश्चन आएगा कि जम्मू कश्मीर में कौन सा नया सुरंग बनने वाला है, तो जेड मोड़ सुरंग, और ये या फिर जेड मोड़ सुरंग कहाँ बनेगा, तो ये बनेगा जम्मू एंड कश्मीर में। तो इन सब चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखिए। और चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड में परेड एडजुटेंट की भूमिका निभाने वाली पहली भारतीय महिला सेना अधिकारी कौन बनी है। ठीक है, आप इस क्वेश्चन को पूरा देख लें। गणतंत्र दिवस परेड में परेड एडजुटेंट होती हैं जो लीड करती हैं, वो पहली महिला बनी है, इसलिए पहला वर्ड जहां भी लग जाता है वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा, और वीवीआई की कैटेगरी में इसको रखिए। ये जो है तान्या शेरगिल और ये पंजाब से हैं, इन्होंने ही ये भूमिका, अगर छब्बीस जनवरी की परेड आपने देखी होगी तो इनको देखा होगा, लीड रोल में इन्होंने अपना नेतृत्व किया था। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। छब्बीस जनवरी की परेड से और क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ब्राज़ील के जो राष्ट्रपति हैं वो भारत के दौरे पे आए थे, चार दिन के दौरे पे, उनका नाम क्या था, ब्राज़ील के जायर बोल्सोनारो। ठीक है, और ब्राज़ील जो है वो हमारे ब्रिक्स जो कंट्रीज़ हैं उसमें एक पार्ट भी है ब्राज़ील, तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश से पाम ऑयल, पाम ऑयल आप समझते हैं, तो भारत ने किस देश से पाम ऑयल खरीदना बंद कर दिया है, तो ये मलेशिया है। दरअसल पाकिस्तान से बिगड़ते हुए रिश्तों को देखते हुए मलेशिया ने पाकिस्तान का सपोर्ट किया था तरह तरह से डिप्लोमेटिक रूप से, तो इसलिए भारत ने ये डिसीजन लिया है कि पाम ऑयल जो है हम वहाँ से एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं करेंगे। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने किस देश के डिवाइस ट्रूनैट, ट्रूनैट को अनुमति दी है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले समझिए ये ट्रूनैट है क्या। ट्रूनैट, पहले ये स्पेलिंग जरूर ध्यान रखिए क्योंकि एग्जाम में ऐसा ही आएगा। ट्रूनैट क्या है? ट्रूनैट एक टीबी टेस्ट का मशीन है, टीबी को टेस्ट करने का एक मशीन है। इसे भारत ने डेवलप किया है और इसे डब्ल्यू एच ओ ने मंजूरी दे दी है। सबसे अच्छी खासियत इस मशीन की ये है कि इसमें एक घंटे के टेस्ट के अंदर इसका रिजल्ट आएगा और उसमें आपको पता चल जाएगा कि इस व्यक्ति को टीबी है कि नहीं है। तो सबसे अच्छी बात यह है ट्रूनैट ये जो है डब्ल्यू एच ओ ने भारत की एक मशीन को स्वीकार कर लिया है और इसकी अनुमति दे दी है। अगला जो है एस सी ओ की ट्वेंटी ट्वेंटी में राज्य प्रमुखों की मीटिंग कौन सा देश करेगा, तो इसको आपको ध्यान से देखना चाहिए। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, शंघाई सहयोग संगठन, इसका जो है S C O short form है, शंघाई सहयोग संगठन की ट्वेंटी ट्वेंटी के राज्य प्रमुखों की मीटिंग करेगा भारत। ठीक है, और इसमें राज्य प्रमुख मतलब हेड ऑफ द स्टेट लोग पार्टिसिपेट करेंगे। और शंघाई प्रमुख में आठ मेंबर कंट्रीज़ हैं, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। इन आठ मेंबर कंट्रीज़ को ज़रा हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो आपको याद होना चाहिए इसमें जो है भारत, चीन, पाकिस्तान और रशिया, ये तो आपको याद होगा। जो चार में कन्फ्यूजन होता है उसे मैंने यहाँ लिख लिया है, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान, ये चारों जो हैं इसके मेंबर कंट्री हैं। देखिए दोस्तों, ये आपको कन्फ्यूजन दूर करना हो तो आप या तो इन चारों का नाम याद कर लीजिए या फिर आप तुर्कमेनिस्तान नहीं है ये बस याद कर लीजिए। तो सेंट्रल एशिया के जितने भी देश हैं वो इसमें अवेलेबल हैं मैक्सिमम। तो तुर्कमेनिस्तान या तो ये याद कर लीजिए नहीं है, या फिर ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की राजधानी थी अस्ताना, लेकिन अब इसकी राजधानी बदल दी गई है, क्या कर दी गई है, नूर सुल्तान। ठीक है, तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको याद रखने हैं। और अगला जो क्वेश्चन है वो है भारत का अजूबा प्लेस स्टैचू ऑफ यूनिटी। देखिए, एक शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में अजूबो प्लेस सबके एक एक को इंक्लूड किया गया है, उसमें भारत का कौन से प्लेस को इंक्लूड किया गया है, तो वो स्टैचू ऑफ यूनिटी। ये जो है फैक्ट इसी का पार्ट है अठारह नंबर क्वेश्चन का। तो एससीओ में अजूबे प्लेस में भारत के कौन से स्थान, कौन से प्लेस को शामिल किया गया है, तो ये है स्टैचू ऑफ यूनिटी। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है, एमएसएमई के विकास के लिए कौन सी कंपनी ने एक बिलियन डॉलर निवेश करेगी? तो ये कंपनी को आप देखिए, ऑप्शन ए जो है अमेजन, ऑप्शन ए अमेजन नहीं है, ऑप्शन दरअसल ये मुझे आदत हो गया ऑप्शन बोलने का, तो ये इसका राइट आंसर होगा, अमेजन नहीं किया है। और अमेजन ने ही अभी इसका इंडिया में एक बिलियन डॉलर ये एमएसएमई मीडियम स्मॉल इंटरप्राइजेज के डेवलपमेंट के लिए, लघु एवं विकास, लघु बैंकों के विकास के लिए, लघु कार्यों के विकास के लिए, जो फैक्ट्रीज होते हैं छोटे-छोटे उनके विकास के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय को इंग्लैंड और वेल्स की अदालतों के लिए रानी के वकील के रूप में चुना गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और जो भी लोग ENTRANCE देने वाले हैं लॉ के उनके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो यह हरीश साल्वे को चुना गया है और इन्होंने ही इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, द हेग स्विट्जरलैंड में, उसमें भारत के कुलभूषण जाधव मामले को रिप्रेजेंट किया था और इन्हें इस बार जो है इंग्लैंड और वेल्स की अदालतों के लिए रानी का मुकदमा लड़ने के लिए नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना चाहिए, हरीश साल्वे, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगला जो क्वेश्चन है हमारा 21 नंबर, आरबीआई के नए डिप्यूटी गवर्नर कौन है? आपको पता है आरबीआई में एक गवर्नर होते हैं और जो है तीन चार चार जो है वो डिप्यूटी गवर्नर होते हैं। तो अभी डिप्यूटी गवर्नर के रूप में चुना गया है माइकल देवव्रत पात्रा को, तो मैंने शॉर्ट में लिखा है एमडी पात्रा। और ये विराल आचार्य ने इस्तीफा दे दिया था, इसके बाद इनको अपॉइंट किया गया है। आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अक्टूबर एक अप्रैल 1935 को।
एक अप्रैल उन्नीस सौ उनचालीस को दरअसल आरबीआई एक्ट पास किया गया था 1935 में, तो उनचालीस में स्थापना हुई थी। नेशनलाइजेशन जो है 1935 ही ज़्यादा सही है और इसकी नेशनलाइजेशन हुई थी उन्नीस सौ उनचास में। तो ये आप दोनों चीज़ अलग अलग करके रखेंगे, पैंतीस और उनचास। और आरबीआई के अभी गवर्नर कौन है? शक्तिकांता दास। तो कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी, बस क्लियर रखना है। सहयोग काइजिन एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच में है? तो ये जापान के बीच में है। और मैंने आपको बताया था अपने CURRENT AFFAIRS में, ये भारत और जापान के कोस्ट गार्ड के बीच में है। ये ना इंडियन नेवी, आर्मी और इन सबों के बीच में नहीं होता, ये भारत और जापान के कोस्ट गार्ड के बीच का एक्सरसाइज है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, सहयोग काइजिन भारत और जापान। अगला जो क्वेश्चन है ताल ज्वालामुखी, जिसके बारे में मैंने बताया था किस देश में स्थित था ये और कहाँ फूटा था, तो ये जो है फिलीपींस में फूटा था। फिलीपींस की राजधानी कहाँ है? मनीला, और पेसो यहाँ की करेंसी है। और फिलीपींस के ही एक राष्ट्रपति थे रेमन मैग्सेसे, उन्होंने उन्होंने एक उन्हीं के याद में एक अवार्ड शुरू किया गया था जिसका नाम क्या था? रेमन मैग्सेसे अवार्ड, जो कि इस बार भारतीय किस भारतीयों को दिया गया है? तो ये दिया गया है रवीश कुमार पत्रकार को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य में गौतम बुद्ध की दूसरी सबसे ऊंची मूर्ति बनेगी? तो ये ऑप्शन ए, ओ सॉरी ऑप्शन ये जो है गुजरात के साबरकंठ जिले में बनेगी। दुनिया की सबसे दूसरी सबसे दूसरी ऊंची मूर्ति, सबसे बड़ी ध्यान देने वाली। पहली ऊंची मूर्ति कहाँ है? तो ये स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा जो है वो चाइना में, यहीं पे सबसे ऊंची मूर्ति है। और स्प्रिंग टेम्पल चाइना में है, ये आपको ये भी याद रहना चाहिए। दूसरी कहाँ बनेगी? तो गुजरात के साबरकंठ जिला में। साथ ही साथ गुजरात में ही एक दूसरा स्टैचू ऑफ यूनिटी के लेवल का ही, उससे लेकिन छोटा दूसरा सबसे ऊंची सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति बनी है, वो कहाँ? वो भी अहमदाबाद जिले में बनी है। चलिए अगला है, लखनऊ के पहले पुलिस आयुक्त कौन है? जो यूपी के एग्जाम्स होंगे या फिर यूनिवर्सिटी के, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। लखनऊ के पहले पुलिस आयुक्त हैं सुजीत पांडे, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है वो है के फोर परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल किस देश के द्वारा किया गया? तो ये भारत के द्वारा किया गया और ये सबमरीन बेस्ड मिसाइल था, सबमरीन से इसे लॉन्च किया गया था और इसकी मारक क्षमता है 3500 किलोमीटर और ये आंध्र प्रदेश के तट से छोड़ा गया है। इससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स जरूर याद रखिए। पहली चीज़, के फोर परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल है, क्या है? परमाणु, ये न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है। इसे कहाँ से छोड़ा गया? तो इसे आंध्र प्रदेश से छोड़ा गया था, आंध्र प्रदेश के तट से, और जम पानी के नीचे वाले प्लेटफॉर्म से इसे छोड़ा गया था। इसे लॉन्च किया गया और इसकी मारक क्षमता है 3500 किलोमीटर। इसके टेस्ट किए गए, सबमरीन से इसे लॉन्च किया जा सकता है। इसकी कैपेबिलिटी ये इंडिया के डिफेंस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है, पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय मैच में थर्ड अंपायर की भूमिका निभाने वाली पहली महिला, तो ये हैं जैकलिन विलियम्स। क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए, जैकलिन विलियम्स जो हैं ये थर्ड अंपायर की भूमिका निभाने वाली हैं। अगर आप मेरे डेली CURRENT AFFAIRS देखते होंगे तो उसमें मैंने बताया था कि जो सिर्फ अंपायर की भूमिका निभाने वाली वो महिला कौन है, तो वो है क्लेयर पोलोसाक। क्लेयर पोलोसाक सिर्फ अंपायर बनी थी। और एक है नाम और याद रखिए, जी एस लक्ष्मी। इन्होंने पुरुष वनडे में रेफरी का पहला ऐसी औरत है, पहली ऐसी औरत है जिन्होंने रेफरी का काम किया था। तो ये कौन है, जी एस लक्ष्मी। तो ये सारे अलग-अलग फैक्ट अपने दिमाग में फीड करिए। थर्ड एम्पायर में जैकलिन विलियम्स, सिर्फ एम्पायर में है क्लेयर पोलोसाक, और जी एस लक्ष्मी जो है वो रेफरी बनी थी। तो ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बापू नाडकर्णी जिनका निधन हो गया वो किस खेल से संबंधित है। अगले दो तीन क्वेश्चन हम लोग इसी टाइप देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, और इन्होंने बहुत ज़्यादा इनका योगदान रहा है क्रिकेट में, इसलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इन्होंने लगातार 21 मेडन ओवर का रिकॉर्ड है इनका, जिसे किसी ने अभी तक नहीं तोड़ा है, तो इसलिए ये वीवीआई की कैटेगरी में क्वेश्चन है, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। बापू नाडकर्णी क्रिकेट और लगातार 21 मेडन ओवर। मनमोहन महापात्रा, इनको भी, इनका भी देहांत हो गया और ये उड़िया फिल्मकार थे, ठीक है, इनका भी डेथ हो गया था, ये उड़िया फिल्मकार थे। और इनके डेथ से रिलेटेड एक खास बात मैं बता दूं, इन्हें लगातार 8 बार नेशनल फिल्म अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था और मिला भी है कई सारे अवार्ड, बहुत ही ज़्यादा ये फेमस रहे हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, खगेंद्र थापा, इनका भी डेथ हुआ, ये दुनिया के सबसे छोटे कद के व्यक्ति थे और इनका भी डेथ हो गया। ये दुनिया के सबसे छोटे कद के व्यक्ति, ये पूछा जाएगा ये कहाँ के थे, तो ये नेपाल से थे। ओके, अगला जो वर्ड है, अगला जो क्वेश्चन है, मलेशिया मास्टर 2020 पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिसेंट में खत्म हुआ, इसलिए बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। इसे केंटो मोमोटा ने जीता मलेशिया मास्टर 2020 पुरुष एकल का खिताब। एग्जाम से पहले हम लोग CURRENT AFFAIRS की पूरी एक कंपाइलेशन लॉन्च करेंगे बहुत ही मामूली फ़ी पे, तो आप लोग तैयार रहिए। रिवीजन हर हाल में बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। मैं ऐसा गारंटी देता हूँ कि आपकी रिवीजन इतने अच्छे तरीके से कराऊंगा कि एक भी CURRENT AFFAIRS का सवाल आपसे ना छूटे। दोस्तों अगला क्वेश्चन है जो कि अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड है और इससे सारे CURRENT AFFAIRS हम लोग रिवीजन करेंगे। मेढक की 3 नई प्रजाति की खोज अरुणाचल प्रदेश में की गई है। इसे खोज कौन करता है? तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया करता है। और एक और ख़ास बात, सिसेरी नदी पुल का उद्घाटन भी कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने दूसरा फैक्ट लिखा है, सिसेरी नदी पुल। और अरुणाचल प्रदेश से आपको क्या याद आता है? अरुणाचल प्रदेश से हिंदी का पहला समाचार पत्र लॉन्च किया गया है पहली बार अरुणाचल प्रदेश, उसका नाम क्या है? अरुण प्रभा। तो ये आपको याद रखना है। किस क्वेश्चन ऐसे आएगा कि किस राज्य ने अभी हाल में हिंदी का पहला न्यूज़पेपर अपने राज्य में लॉन्च किया है, तो वो है अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश से और क्या याद आता है आपको? आईयूसीएन के द्वारा अरुणाचल प्रदेश ने समझौता किया है ऑर्किड के प्रोटेक्शन के लिए। आईयूसीएन क्या है? International Union of Conservation of Nature. तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको जरूर याद रहने चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन के सीरीज़ के ख़त्म होने के बाद हम लोग कुछ एमसीक्यू भी लगाएंगे, तो दिल थाम कर बैठिए और रिवीजन आपकी बहुत अच्छे से हो रही होगी। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें, अपने दोस्तों से शेयर करें ताकि उनकी भी तैयारी और आपकी भी तैयारी साथ में अच्छी हो। किस भारतीय को ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च सम्मान दिया गया? तो ये ऑप्शन है Kiran Mazumdar Shaw is the right answer. Kiran Mazumdar Shaw को ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान दिया गया। त्रिपुरा, मिजोरम और केंद्र सरकार के बीच किस समुदाय को लेकर समझौता किया गया है? तो ये जो है ब्रू समुदाय को लेकर समझौता किया गया है। ब्रू समुदाय ये दरअसल ये मिजोरम की एक सम, समुदाय थी जो कि मिजोरम में कौन सी ट्राइब रहती है? तो मिजो ट्राइब रहती है। और उन्नीस सौ संतानवे में एक वायलेंस होता है। उन्नीस सौ संतानवे के वायलेंस में यहाँ से मिजो ट्राइब ने इनको ब्रू ट्राइब्स को भगा के त्रिपुरा में विस्थापित कर दिया, जिससे मतलब कि तेईस चौबीस साल से ये लोग वहीं पे रह रहे थे। तो इन्हीं को सेटलमेंट को करने के लिए ये इम्पोर्टेंट काम किया गया है। इसमें केंद्र सरकार ने 600 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। तो ये अब त्रिपुरा में ही परमानेंटली रहेंगे। सबसे अच्छी बात यह है कि अब ये त्रिपुरा में परमानेंटली रहने वाले हैं। और एक चीज़ और बता दूं मैं, इसमें मिजोरम, त्रिपुरा और केंद्र सरकार भी पार्टी है और सारे परिवार को दो साल तक का हर राशन और हर चीज़ केंद्र सरकार मुहैया कराएगी। तो ब्रू ट्राइब जरूर याद रखिए क्योंकि आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। अब अगला क्वेश्चन है एस फोर हंड्रेड मिसाइल। ये इंडिया और रूस के बीच में समझौता हुआ था और ये एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, आपको ये पता भी होगा। क्वेश्चन ये आएगा कि एस फोर हंड्रेड मिसाइल दो हज़ार पच्चीस तक किस देश द्वारा सुपुर्द किया जाएगा? तो ऑप्शन होगा रशिया। या फिर ये पूछा जाए S four hundred missile Russia द्वारा कब तक देने की घोषणा की गई है? तो ये घोषणा जो है की गई है कब? ये आपको 2025 तक। तो आपको ये दोनों फैक्ट याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना किस शहर में हुई? तो ये बैंगलोर में हुई। IT minister जो हमारे हैं रविशंकर प्रसाद, उनके द्वारा इसका उद्घाटन किया, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी उत्कृष्टता केंद्र।
अगला क्वेश्चन है विज्ञान समागम प्रदर्शनी, तो ये चार फेजेज में होने हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। चौथा फेज है ये, ये इसकी चूँकि ये ख़त्म हो चुका है, ये लास्ट वाला फेज है, तो ये नई दिल्ली में हुआ है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपको इसमें ध्यान क्या रखना है, पहला मुंबई में हुआ था, दूसरा बेंगलुरु में हुआ था, तीसरा कोलकाता में हुआ था। तो मैंने इसलिए सीरीज़ में लिख दिया एक, दो और ये तीन, ठीक है। आपको ये तीनों याद रखना है, मुंबई, बेंगलोर, कोलकाता। बट जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो नई दिल्ली से ही मैक्सिमम चांस है वो आएगा। भारत और नॉर्वे के बीच पहला व्यापार और निवेश वार्ता कहाँ हुआ? तो ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर क्या होगा, नई दिल्ली में ये वार्ता हुआ था। और नॉर्वे एर्ना सोलबर्ग जो है यहाँ की पीएम है और नॉर्वे डेमोक्रेसी इंडेक्स में टॉप पे है। आईएसएसएफ 2019 रैंकिंग में कौन सा देश पहले स्थान पे है? इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन इसका फुल फॉर्म है और इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो यह है म्यूनिख जर्मनी में। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, किसी भी एग्जाम में फुल फॉर्म नहीं दिया जाता है, आपको यही दिया जाता है आईएसएसएफ, डब्ल्यूटीए, इस तरीके के सवाल दिए जाते हैं ऑप्शन में। तो आईएसएसएफ 2019 रैंकिंग में पहले स्थान पे कौन सा देश है? तो वो है भारत। इसने बहुत सारे गोल्ड जीते थे 2019 में। नौवें अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव का आयोजन, ये CURRENT AFFAIRS में मैंने बताया था, ये जो है कोलकाता में हो रहा है। दोस्तों अगर आप मेरी डेली CURRENT AFFAIRS देखते हैं तभी आपके लिए ये बेनिफिशियल होगा, क्योंकि अगर आप इसे डायरेक्ट देखोगे तो आपको दरअसल ये समझ ही नहीं आएगा और इसकी pdf मैं देता नहीं हूँ अपने ग्रुप में कि आप इसे देख के रिवीजन कर पाओगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और साथ ही साथ आपके रिवीजन बहुत ही अच्छे होंगे। तो नौवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म जो फेस्टिवल है उसका आयोजन कहाँ हो रहा है? तो ये हो रहा है कोलकाता में। भारतीय विज्ञान फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ हो रहा है? देखिए बाल फिल्म कोलकाता, लेकिन विज्ञान फिल्म फेस्टिवल का आयोजन है साइंस फिल्म फेस्टिवल, ये गोवा पणजी में। गोवा के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? प्रमोद सावंत। ठीक है, ये सब एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं। राष्ट्रीय जल नीति ड्राफ्ट के अध्यक्ष कौन बने हैं? ये तीसरा जल नीति भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया, दो जल नीति पहले बन चुके हैं, तो ये तीसरा जो जल नीति बना है इसके डॉक्टर मिहिर शाह इसके हेड बनेंगे और ये वीवीआई की कैटेगरी में है, इसे जरूर याद रखिए, ये पूछा जाएगा। इसे चार महीनों के अंदर ड्राफ्ट का रिपोर्ट जो है भारत सरकार को सुपुर्द करना है। अगला जो क्वेश्चन है, रूस के नए पीएम, रूस के नए पीएम जो दिमित्री मेदवेदेव थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया था क्योंकि रूस के संविधान में कुछ फेरबदल किया जाना है और इसलिए वहाँ के नए जो पीएम बने हैं वो है मिखाइल मिशुस्तीन। ये जो है मिशुस्तीन वहाँ के नए पीएम बने हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 43 नंबर, क्योंकि इस तरीके के सवाल मैंने देखे हैं और बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं आजकल। कीमिया अलीजादेह किस देश की, किस देश से हैं जिन्होंने अपना देश छोड़ने का निर्णय लिया है? और ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये ईरान देश से रिलेटेड हैं और ये ईरान की पहली एकलौता, इकलौती लड़की हैं जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता था, वो भी ब्रॉन्ज मेडल जीता था ब्राज़ील के रियो दी जेनेरियो में जो पिछला हुआ था उसमें।
तो आपको ये ध्यान रखना है, कीमिया अलीजादेह कहाँ से हैं? तो ईरान से। और अमेरिका ने, मैंने बताया ही था, अमेरिका ने ईरान के ही जनरल को क्या था, कासिम सुलेमानी की हत्या कर दी थी, इराक में हत्या की थी एयरपोर्ट से आते वक्त। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं। कीमिया अलीजादे ईरान से हैं और ये ओलंपिक विजेता थी, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है और ये पूछा ही जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, सानिया मिर्जा ने किसके साथ मिलकर ऑस्ट्रेलिया में डब्ल्यू टी ए डबल्स का खिताब जीत लिया है? तो ये है नादिया किचोनोक। ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सानिया मिर्जा ने दो साल बाद वापसी किया है और नादिया किचोनोक के साथ मिलकर इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में मिक्स डबल्स का खिताब जीत चुकी हैं। डबल्स का खिताब इन्होंने नादिया किचोनोक के साथ मिलकर जीता है। भारत की पहली साइबर अपराध रोकथाम इकाई, इसका नाम क्या है? इसका नाम है आश्वस्त। त था नहीं, आश्वस्त मैंने हिंदी में लिखा है, इंग्लिश में आप लिख सकते हैं आश्वस्त। कहाँ खुली है? तो ये गुजरात में खुली है। ये साइबर अपराध को रोकने के लिए और उसके बढ़ने रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उसको कम से कम समय में सुधारने के लिए ये सुविधा शुरू किया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ICC cricketer of the year 2019 के लिए सारे अवार्ड दिए गए हैं और इसमें जितने भी मैंने नाम मेंशन किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, तो आपको सबको याद रखना चाहिए। ICC cricketer of the year जो दिया गया है पुरुषों में वो दिया गया है बेन स्टोक्स को, और फीमेल में अगर बात किया जाए ये दिया गया है एलिस पेरी को। One day international player of the year award दिया गया है रोहित शर्मा को, और T twenty international performance of the year award दिया गया है दीपक चाहर को। Spirit of the cricket award ये आपको पता है विराट कोहली को दिया गया है। तो इसमें जितने भी मैंने मेंशन किया है उसमें से मैक्सिमम जो क्रिकेट लवर होंगे उनको तो याद होगा, बट आपको भी ये याद रखना चाहिए। Test player of the year Pat Cummins. दोस्तों आपको यहाँ कमेंट करके बताना है कि test player of the year जो है पैट कमिंग्स को दिया गया है अवार्ड, ये ऑस्ट्रेलिया से हैं और इन्हें आईपीएल 2020 में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में चुना गया है। तो ये किस टीम के लिए खेलेंगे? अगर आप सच में इस CURRENT AFFAIRS का नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं और आप अगर इसका आंसर जानते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं, क्योंकि मुझे पता है बहुत लोग क्रिकेट लवर बहुत अच्छे तरीके से होते हैं। अगले जो है क्वेश्चन, परीक्षा पे चर-, चर्चा का तीसरा एडिशन कहाँ हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये CURRENT AFFAIRS है और ये आ सकता है आपके एग्जाम में, वीवीआई की कैटेगरी में है। और ये जो है तीसरा एडिशन हुआ है ताल कटोरा स्टेडियम न्यू दिल्ली में। इसमें लगभग 2000 स्टूडेंट और शिक्षकों से प्रधानमंत्री ने बातचीत की थी और उन्हें परीक्षा से स्ट्रेस से लड़ने के उपाय बताए थे। अगला क्वेश्चन है, असम अंतर्देशीय जल परिवहन योजना के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया गया? तो ये है विश्व बैंक। ये विश्व बैंक के साथ समझौता किया गया है। एक चीज़ और मैं आपको दोस्तों बता दूं, ये तो 16 से 30 31 जनवरी का जो CURRENT AFFAIRS है ये थोड़ा सा लेट से मैंने पब्लिश किया, बट जो फरवरी माह का CURRENT AFFAIRS होगा वो बहुत टाइमली मैं अपलोड करूंगा। फर्स्ट 15 दिन के जो फरवरी के CURRENT AFFAIRS होंगे वो लगभग 4 से 5 दिनों बाद अपलोड हो जाएंगे।
और मैक्सिमम इस वीक के लास्ट में। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। अब ये टाइमली अपलोड होगा क्योंकि मैं हॉस्पिटल में थोड़ा बिजी था, मैंने पहले भी बताया था, और बहुत ज़्यादा थोड़ा सा बिजी होने की वजह से नहीं हो पाया था। और कंपाइलेशन में दोस्तों बहुत मेहनत लगती है। ये monthly current affairs रेडी करने में मुझे एटलीस्ट पूरा एक दिन देना पड़ता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों से भी बताएं और उस ज्ञान को शेयर करें। तो ये विश्व बैंक के साथ समझौता किया गया है। सी ए ए का विरोध करने वाले स्टेट, इनका नाम इसलिए जानना जरूरी है, इसमें दो तीन फैक्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है। C A citizenship amendment act, इसको जो है केरल राज्य ने सबसे पहले इसके विरोध में एक बिल पास किया। उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में भी ये पहला स्टेट है इसको चुनौती दे दी है। किस आर्टिकल के तहत? तो आर्टिकल 131 के तहत। ये बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है किस आर्टिकल के तहत इन्होंने चुनौती दिया। ये पॉलिटी के लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आर्टिकल 131। उसके बाद पंजाब सरकार और राजस्थान सरकार ने भी इसके विरोध में बिल पास किए हैं। तो ये सब जरूरी होता है, सबसे पहला आपको याद रखना चाहिए। बाकी के स्टेट तो नहीं भी पूछे जाते हैं, लेकिन पहले पूछे गए हैं। भारत के महासर्वेक्षक किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन ए जो है ये गिरीश कुमार को नियुक्त, नियुक्त किया गया है, फिर से इन्हें रीअपॉइंट किया गया है। और अगला जो क्वेश्चन है जी सैट थर्टी, जी सैट थर्टी जो रिप्लेस किसे करेगा? तो इसे कई तरह के सवाल आ सकते हैं। जी सैट थर्टी को कहाँ से लॉन्च किया गया? तो ये फ्रेंच गुयाना आरियान फाइव नामक रॉकेट से, आरियान फाइव नामक रॉकेट से इसे लॉन्च किया गया है। और ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, मतलब हमारे जो संचार व्यवस्था है उसको सहयोग करने के लिए ये टाइप होगा। इस तरीके के सवाल पूछे जाएंगे। फिर जो है ये किसे रिप्लेस करेगा? तो इनसैट फोर ए को रिप्लेस करेगा और फ्रेंच गुयाना से इसे छोड़ा गया है आर्यन फाइव रॉकेट से। अगला क्वेश्चन है कृषि मंथन का पहला संस्करण कहाँ हुआ? ये वी वी आई क्वेश्चन है और ये जरूर पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, क्योंकि ये पहली बार हुआ है तो ये अहमदाबाद में हुआ है और इसलिए ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। कृषि मंथन कहाँ हुआ था? अहमदाबाद में। पोंगल त्यौहार जो है वो कहाँ मनाया गया? तो ये तमिलनाडु में मनाया गया पोंगल। और इसके साथ मैं एक चीज़ और आपको बता दूं, जो चापचुर, चापचर कूट फेस्टिवल है ये मिजोरम स्टेट में मनाया गया था। चापचर कूट ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। और पोंगल जो है पूरे तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है, जो हमारे यहाँ मकर संक्रांति होता है उसी के उपलक्ष्य में। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए, ये फेस्टिवल बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में पूछे गए हैं। हेलो फ्रेंड्स, अब हम लोगों ने वन लाइनर देखा था, अब से हम लोग जो है सारे एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे और कुछ एमसीक्यू ताकि आप बोर ना हो। और पहला क्वेश्चन है किस राज्य ने अपना अड़तालीसवां स्थापना दिवस मनाया? तो ये जो है इसका ऑप्शन राइट कौन होगा? ये होगा मेघालय। मेघालय ने अपना अड़तालीसवां स्थापना दिवस जनवरी माह में मनाया था। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन को देख लीजिए, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। और 25 जनवरी को वोटर्स डे मनाया जाता है, 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है और 4 जनवरी को कौन सेना कौन सा दिवस मनाया जाता है? आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं अगर आपने प्रीवियस हमारे वीडियोस देखे होंगे तो। किस राज्य ने राज्य स्तर पर ऑर्किड की रेड लिस्टिंग के लिए आईयूसीएन से समझौता किया? इसका आंसर मैं बता चुका हूं, अरुणाचल प्रदेश।
फीफा वर्ल्ड कप 2020 का आयोजन कहाँ होगा? तो ये आयोजन जो है कतर में होगा 2020 में, 2022 में, 2022 की बात है, कतर में इसका आयोजन किया जाएगा। इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस परेड में कौन सा पोर्ट पहली बार झांकी प्रस्तुत करेगा? पोर्ट बोले तो पोर्ट जो है इसका मतलब है पोर्ट जो आप समझते हैं बंदरगाह, उसको कहते हैं। कोलकाता पोर्ट ये अपनी झांकी प्रस्तुत करेगा। और अभी हाल ही में कोलकाता पोर्ट का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट, डेढ़ सौ साल इसके पूरे होने के उपलक्ष्य में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य ने अपने तीन राजधानी बनाने का प्रस्ताव पास किया है? तो ये जो है आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश के गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदानी और यहाँ के जो सीएम है उनका नाम आप जानते ही हैं, वाई एस आर जगनमोहन रेड्डी। चलिए, भारतीय तीरंदाजी संघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो option A Arjun Munda is the right answer. तो अर्जुन मुंडा को तीरंदाजी संघ का अध्यक्ष बनाया गया। सुरेश चंद्र जो है वह बीएसई एनएसई सेंसेक्स के हेड बने हैं। गिरीश चंद्र चतुर्वेदी क्या है? तो ये जो है, और संगीता रेड्डी, संगीता रेड्डी फिक्की की पहली वीमेन चेयरमैन है। Girish Chandra Chaturvedi national medical commission के प्रथम हेड बने हैं। नहीं सॉरी, मैंने इन दोनों फैक्ट्स को इधर से उधर कर दिया। ये जो है नेशनल मेडिकल कमीशन का आंसर होगा और ये एनएससी वाला आंसर होगा। ठीक है, आप इसको कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने पहले भी बताया था, बट इतने सारे फैक्ट्स रहते हैं कि थोड़ा सा इधर से उधर हो जाता है। जनवरी 2020 में किस कंपनी का बाजार पूंजीकरण, ये पंजीकरण नहीं है, ये पूंजीकरण है, कैपिटलाइजेशन जिसे इंग्लिश में कहते हैं, एक खरब डॉलर पहुंच गया। तो ये था अमेजन। इसमें कोई भी ऑप्शन अमेजन नहीं है, तो आप घबराइएगा नहीं। अमेजन जो था ये कंपनी एक खरब डॉलर से पहुंच गई ऊपर। ठीक है, किस वायुसेना विमान ने ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो ये सुखोई एम थर्टी था। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना चाहिए, सुखोई एम थर्टी से ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। और जो अगला क्वेश्चन है, आईएमएफ के अनुसार भारत की जीडीपी का विकास दर कितना रहेगा? ये हर बार कुछ दिनों पे विकास दर का एक लिस्ट हर एजेंसी के द्वारा जारी किया जाता है। तो ये जो है दर कितना होगा इसी के बारे में पूछा गया है और ये इकतीस मार्च से फिर इनका सर्वे जो है वो बदल सकता है। तो ये रहेगा 4.8% और आरबीआई के द्वारा 5%। तो ये सब याद रखना। आईएमएफ की जो हेड का नाम क्या है? Kristalina Georgieva. Corona virus किस देश में फैला है? आपको पता ही है, ये चीन में फैला है और इसका नाम कोविड नाइन्टीन दे दिया गया है। तो अगला जो है, हाल ही में सातवीं आर्थिक जनगणना किस राज्य में शुरू की गई? तो ये जो है अभी शुरू की गई है, उसके बारे में पूछा गया है, तो ये त्रिपुरा में शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा झूला किस शहर में बनेगा? तो ये बनेगा दुबई में। दुनिया का सबसे बड़ा झूला जो है वो दुबई में बनेगा। बारहवें राष्ट्रीय आदिवासी आदान प्रदान कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखें। तो ये पुदुचेरी में शुरू होगा।
अगला जो क्वेश्चन है, किस कंपनी ने उबर ईट का अधिग्रहण कर लिया, एक्विजिशन? तो ये जो है जोमेटो ने इसका अधिग्रहण कर लिया है उबर ईट का। भारत और किस देश के बीच strategic action plan agreement sign किया गया है? तो ये जो है strategic plan action action plan agreement ये भारत और अमेरिका के बीच में साइन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, Jogbani Biratnagar integrated check post Bharat और किस देश के बीच खुला है? तो इसका मैं आंसर पहले ही बता चुका हूँ, ये जो है भारत और नेपाल के बीच में खुला है। अगला जो फैक्ट है हमारे सामने, डब्ल्यू ई एफ का क्रिस्टल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? इसको भी मैं बता चुका हूँ, दीपिका पादुकोण को इस बार ये अवार्ड दिया गया है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार 2018 मैं बता चुका हूँ, कुलदीप सिंह, और 2017 का सुमन कल्याणपुर। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड कब से लागू हो जाएगा? तो ये 1 जून 2020 से ये लागू कर दिया जाएगा पूरे भारत में। एक राशन कार्ड से आप कहीं भी किसी भी राज्य में अपने राशन का जो भी सामान है वो खरीद सकते हैं। ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में भारत की क्या रैंक है? तो ये जो है 76 इसकी रैंक है और इसकी पॉइंट जो है, मतलब इसकी जो पॉइंट मिले हैं वो 42.7 है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में कौन सा राज्य टॉप पे है? तो इसमें जो है महाराष्ट्र टॉप पे है और उसने कितने मेडल जीते? तो उसने जीते 234। तो सबसे टॉप याद रखना चाहिए आपको। फिर जो है सेकंड नंबर पे कौन है? हरियाणा है। तो ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जरूर याद रखिए क्योंकि ये आने वाले एग्जाम में पूछे जाएंगे। किस देश में इंडिया के सहयोग से महात्मा गांधी कन्वेंशन सेंटर खुला है? तो ये जो है नाइजर देश में खुला गया है और नाइजर की नाइजीरिया की राजधानी क्या है? नाइजर और नाइजीरिया दो अलग अलग देश है। नाइजर की राजधानी अबूजा। तो ये महात्मा गांधी कन्वेंशन सेंटर के नाम से ये बहुत ही ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है और ये चूँकि उस देश में, उस इलाके में पहली बार खोला गया इसलिए वीवीआई के कैटेगरी में इसको रखेंगे और इसको जरूर याद रखिए, Niger is the right answer. अगला जो क्वेश्चन है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के डेमोक्रेसी इंडेक्स में कौन से देश टॉप पे हैं? तो इसमें नॉर्वे टॉप पे है और भारत में इसकी क्या रैंकिंग है? भारत में इसकी रैंकिंग है 51, इक्यावन। तो आपको दोनों फैक्ट याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, स्पेन, स्पेन के नए राष्ट्रपति, स्पेन के नए राष्ट्रपति कौन है? ये है पेड्रो सांचेज। सना मारिन कौन है? ये दुनिया के सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं और ये फिनलैंड की है। फिनलैंड हैप्पीनेस इंडेक्स में टॉप पे है। हैथम बिन अहमद ये कहाँ के हैं? तो ये जो है मिडिल ईस्ट का एक देश है। आपने अगर मेरे CURRENT AFFAIRS देखे होंगे तो आपको ये पता होगा, यमन, यमन के ये बने हैं। जोको विडोडो इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति हैं। 26 जनवरी कौन से राज्य ने संविधान की प्रस्तावना को पढ़ना अनिवार्य कर दिया है? तो ये राज्य है ऑप्शन ए महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, पेरिस पुस्तक मेला 2020 का गेस्ट कंट्री कौन है? तो ये है भारत। और 2022 का जो पुस्तक मेला होगा उसमें भारत ने पेरिस को गेस्ट कंट्री आमंत्रित किया है। तो ये आप दोनों याद रखेंगे, 2022 में भारत ने किया है, 2020 में पेरिस ने भारत को किया है। पेरिस मतलब फ्रांस की राजधानी।
किस राज्य ने नगरपालिका चुनाव में फेस बेस्ड पहचान करने वाली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐप लॉन्च की है? तो ये बहुत ही एडवांस स्टेट है, ये है तेलंगाना। के चंद्रशेखर राव यहाँ के सीएम हैं और यहाँ की राजधानी है हैदराबाद। तो ये तेलंगाना गवर्नमेंट ने ही फेस बेस्ड लॉन्च किया था नगरपालिका के चुनाव में। साउथ एशिया में कौन से देश पासपोर्ट सुविधा लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन को ज़रा समझिए। ई पासपोर्ट सुविधा की बात हो रही है साउथ एशिया में, तो ये बांग्लादेश ने ही लॉन्च किया है। बांग्लादेश की राजधानी जो है वो ढाका है। बांग्लादेश से रिलेटेड एक और फैक्ट मैं आपको बता दूं, बांग्लादेश और भारत के बीच में शेख मुजीबुर रहमान बेस्ड मूवी बनाने के लिए, शेख मुजीबुर रहमान के बायोग्राफी से रिलेटेड मूवी बनाने के लिए एक एग्रीमेंट साइन हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच में, जिसके डायरेक्टर कौन होंगे? श्याम बेनेगल। ठीक है, श्याम बेनेगल और इसके डायरेक्टर होंगे। और शेख मुजीबुर रहमान जिनकी बेटी है शेख हसीना, वो अभी पीएम है वहाँ की, तो ये एग्रीमेंट साइन हुआ है। किस देश में महात्मा गांधी कन्वेंशन सेंटर खुला, इसका मैं बता चुका हूँ, नाइजीरिया। जी सेवेंटी सेवन की अध्यक्षता इस साल कौन करेगा? तो ये जो है जी सेवेंटी सेवन की अध्यक्षता इस बार साउथ अमेरिकन कोई कंट्री कर रहा है, इसका नाम क्या है? मैक्सिको। तो साउथ अमेरिकन कंट्री जो है मैक्सिको, सूरीनाम, कोलंबिया और गोयाना में से राइट आंसर कौन होगा? तो ये गोयाना इस बार जी ट्वेंटी सेवन की अध्यक्षता कर रहा है, तो A is the right answer. अगला जो क्वेश्चन है वो है वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक। दोस्तों सूचकांक और इंडेक्स की मैं जल्द ही एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लाऊंगा जिसे सब एक जगह मैं कंपाइल करूंगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है और एक क्वेश्चन हर एग्जाम में रहता है। तो इसमें भारत की रैंक जो है 2019 में थी 80, लेकिन 2000 जो 20 में इसकी रैंक जारी हुई है 23 जनवरी को वो जारी हुई थी, तो इसमें 72 रैंक थी। तो ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में 72 रैंक है। Tenth annual meeting of the forum of election bodies election bodies management bodies का आयोजन जो है नई दिल्ली ने चेयरमैनशिप लिया है भारत सरकार ने। तो इलेक्शन COMMISSION जो है अभी कौन है हमारे? सुनील अरोड़ा, इन्होंने ही इसको प्रेसिडेंटशिप इनके पास ही है। भारत ने किस देश को तीन हज-, तीस हज़ार मीजल्स और रूबेला के टीका दिए हैं? तो ये मालदीव देश है। मालदीव ने भारत से सहयोग मांगा था और तीन हज़ार तीस हज़ार जो है मीजल्स मतलब, और रूबेला जो वायरस जनित रोग है मालदीव को प्रोवाइड कराया। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने किस देश को ने किस देश को रोहिंग्या क्राइसिस नरसंहार रोकने और उपाय करने का निर्देश दिया है? तो ऑप्शन ए जो है वो है म्यांमार, इसको इन्होंने निर्देश दिया है। और रोहिंग्या क्राइसिस यहीं पे फैला था, आंग सान सू की और वहाँ के मिलिट्री गवर्नमेंट पे ये आरोप लगाया गया है। अगला जो क्वेश्चन है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के डेमोक्रेसी इंडेक्स में कौन से देश टॉप पे हैं? तो ये नॉर्वे है। ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में भारत की रैंक मैं बता चुका हूँ 76। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स में कौन सा राज्य टॉप पे है? महाराष्ट्र। भारत पर्व किस जगह मनाया गया? तो ये आपको याद होना चाहिए, ये लाल किला पे मनाया जा रहा है 26 जनवरी के बाद से। चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा दोनों को ये अवार्ड दिया गया, बोथ ए बी सी जो है वो राइट आंसर है। चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो ये हो रहा है बांग्लादेश की राजधानी ढाका में।
ठीक है, फिल्म फेस्टिवल और विज्ञान फेस्टिवल जरूर याद रखिए, कंफ्यूज नहीं होइए। 17 जनवरी तक फॉरेस्ट रिजर्व में इंडिया की क्या रैंक थी? तो ये जो है इंडिया की रैंक थी 8। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने अपने नागरिकों को हाल में सऊदी अरब जाने की अनुमति दे दी है? तो ये था इजराइल। इजराइल की राजधानी है जेरूसलम और न्यू सेकेल यहाँ की करेंसी है। इजराइल से भारत के बहुत अच्छे रिश्ते हैं, आपको पता ही होगा। और ये रहा इजराइल के, अगर आप मैप देखना चाहें मैप से भी इसकी स्टडी कर सकते हैं। देखिए इजराइल जो है, पहले इजराइल के नागरिक उनको अगर सऊदी अरब जाना होता था तो वो जाते थे जॉर्डन से, लेकिन अब वो डायरेक्ट जा सकते हैं यहाँ से। जो सवाल सबसे ज़्यादा इस इलाके से पूछे जाते हैं, मेडिटेरेनियन सी से किसकी किसकी बाउंड्री लगती है? तो इजराइल की लगती है, लेबनान की लगती है, सीरिया की लगती है। यहाँ जॉर्डन आप देख सकते हैं, और इधर जो है इलाका पूरा ये वेस्ट एशिया से सवाल पूछा ही जाता है। सबसे बड़ा इलाका यहाँ किसका है? ईरान और इराक का। तो ये जो है इराक, यहाँ द गल्फ है, और स्ट्रेट की अगर बात करें तो स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंडेब और गल्फ ऑफ एडन। ये तो मैंने मैप इसलिए इंक्लूड किया है ताकि मैं आपको बता सकूं कि मैं अपने डेली CURRENT AFFAIRS में ऐसे मैप दो डेली इंक्लूड करता हूं एटलीस्ट, और आपकी उससे रिवीजन इतनी अच्छी होती है कि मैं 100 से 150 फैक्ट डेली रिवीजन कराता हूं। ये तो सिर्फ CURRENT AFFAIRS की वीडियो है, उसमें मैं जीएस और मैप सब कुछ पढ़ाता हूँ। करप्शन इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक है? ऑप्शन एक जो है 80, तिरसठ, इक्यावन और एक सौ उनतीस। तो इसमें इंडिया की रैंक है 80। ये जो है 2 पॉइंट और नीचे चला गया है, पिछले साल 78 थी। चलिए अगला क्वेश्चन जो देखते हैं, पद्म विभूषण किसे दिया जाएगा? पद्म विभूषण आप जानते हैं अरुण जेटली, सुषमा स्वराज और जॉर्ज फर्नांडिस, तीनों को दिया गया है। इस पे मैंने एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो भी डाला है, आप मेरे वीडियो की लिस्ट में जाके देख सकते हैं किसको क्या-क्या मिलेगा, उस पर पूरा कंपाइलेशन मैंने बनाया हुआ है और जो एग्जाम ओरिएंटेड है एग्जाम में पूछे जाएंगे। किस डेट से एक देश एक राशन कार्ड? तो 1 जून 2020। किस एरिया को जनजातीय प्रदेश घोषित किया जाएगा? Option A Leh Ladakh Jammu and Daman. तो ये जो है जनजातीय प्रदेश लद्दाख को घोषित किया जाएगा। लेह लद्दाख के बारे में आपको पता ही है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, गजनवी मिसाइल का परीक्षण किस देश ने किया? तो ये जो है ईरान के द्वारा किया गया गजनवी मिसाइल का परीक्षण। रिपब्लिक डे के मुख्य अतिथि जायर बोल्सोनारो, ब्राजील के राष्ट्रपति। अगला जो क्वेश्चन है, ऑस्ट्रिया में जे बटन कप निशानेबाजी में अपूर्वी चंदेला ने कौन सा मेडल जीता? तो ये गोल्ड मेडल जीता। किस बैंक ने अभी कार्डलेस निकासी सुविधा की व्यवस्था की है? तो ये अभी के बारे में पूछ रहा है, तो ये आईसीआईसीआई बैंक ने किया था, लेकिन पहले तो एसबीआई बैंक ने ही लॉन्च किया था। गगन मिशन के लिए के लिए फ्लाइट सर्जन की ट्रेनिंग कौन सा देश देगा? दोस्तों ध्यान दीजिए, फ्लाइट सर्जन की जो ट्रेनिंग है वो फ्रांस देश देगा, लेकिन जो 4 एयरफोर्स के पायलट हैं उनको ट्रेन कौन करेगा? वो रूस करेगा।
आईएमएफ के अनुसार भारत की जीडीपी कितनी रहेगी? तो ये मैं बता चुका हूँ 4.8 परसेंट। हाल ही में डीएसी ने कितने करोड़ रुपए के रक्षा उपकरण खरीदने की अनुमति दी है? डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल इसका फुल फॉर्म होता है, ये इक्यावन सौ करोड़ होगा इसका राइट आंसर। और आरबीआई ने किस टेलीकॉम कंपनी में के एम पैसा को रद्द कर दिया है? तो ये वोडाफोन के एम पैसा को रद्द कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, किस टेलीकॉम कंपनी ने यूपीआई पेमेंट सुविधा शुरू की है? तो ये जियो ने शुरू की है, बाकी सबके यूपीआई पेमेंट सुविधा पहले से ही चल रहे हैं। रिसेंटली उत्तर प्रदेश ने किस आईआईएम के साथ एमओयू साइन किया है? तो ये आईआईएम अहमदाबाद, ठीक है। अब जो है नहीं, इसका राइट आंसर होगा आईआईएम इंदौर, तो आपको ये ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दादर एवं नागर हवेली एवं दमन एवं दीव की राजधानी क्या होगी? तो ये जो है ऑप्शन इसका ए राइट आंसर होगा, दमन इन दोनों की कॉमन राजधानी होगी, इसके लिए बिल पास कर। मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है, मैं बता चुका हूँ। 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, 24 जनवरी को गर्ल चाइल्ड डे, ये सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको पहले से ही पता है। थीम क्या था? Electoral literacy for stronger democracy. ये सारे हमारे जो जितने भी 31 जनवरी तक current affairs, VVI current affairs थे, लगभग 100 क्वेश्चन को मैंने यहाँ करा दिया है। Thank you so much for watching, और आप सब प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, शेयर करें और आप मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और फरवरी मंथ की भी वीडियो जल्द ही 7 दिन के अंदर आएगी। Thank you so much.